शिक्षा का सिस्टम है, उसको एक संगठन ने कैप्चर कर रखा है, अपने लोगों को हर पोस्ट पे यही डालते हैं पेपर लीख होने के बाद कारवाई करना एक बात है बहुत जरूरी है और स्ट्रिक्ट कारवाई होनी चाहिए कि paper leak होने से पहले जो systems हैं इनको study करकर redesign करना पड़ेगा विपक्ष दबाव डाल कर ये दो काम सरकार से करवाने की कोशिश करेगा हमारे manifesto में हमने लिखा था देखिए दो-तीन चीज़े हैं सबसे पहले जो शिक्षा का system है उसको एक संगठन ने capture कर रखा है अपने लोगों को हर post पे ये ही डालते हैं Vice Chancellor's की list निकाल लीजिए पता लग जाएगा तो इसको reverse करना होगा दूसरी बात manifesto में हमने साफ कहा कि paper leak होने के बाद कारवाई करना एक बात है बहुत जरूरी है और strict कारवाई होनी चाहिए मगर हमने ये भी कहा था कि paper leak होने से पहले जो systems है जो university के exams के rules है systems है इनको फिर से assess करना पड़ेगा इनको study करकर redesign करना पड़ेगा ये दोनों काम हमने अपने manifesto में साफ लिखे हैं और विपक्ष दबाव डाल कर ये दो काम सरकार से करवाने की कोशिश करेगा